Hello everyone, welcome to the study hub. History classes में लेकर आए हैं आपके लिए इंडस वैली सिविलाइजेशन। इसमें पार्ट वन रहेगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है जेके jkp constable और jkp sub inspector exams के लिए और ऑल अदर एग्जाम्स के लिए भी। तो ये चैप्टर मैंने स्टार्ट किया है हिस्ट्री ऑफ इंडिया और इसमें आज का टॉपिक है हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन को डिस्कवर किसने किया था? डिस्कवर किसने किया था? इंडस वैली सिविलाइजेशन को दयाराम सैनी ने स्टार्ट की थी Indus valley civilization. Harappa site पहली डिस्कवर्ड साइट थी। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन कब डिस्कवर हुई थी? ये 1921 में डिस्कवर हुई थी। ये कौन सी एज से बिलोंग करती है? जैसे हमने स्टोन एज पढ़ा था ना, स्टोन एज, स्टोन एज में फिर पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक और नियोलिथिक, वैसे ही बाद में आती है चालकोलिथिक, कॉपर एज और फिर bronze age. Bronze age, bronze age alloy है, bronze is an alloy of copper and tin, copper और टिन का एलॉय है ब्रोंज, और उसी टाइम पीरियड की ये सिविलाइजेशन। इसके टाइम जैसे इंडिया में Indus valley civilization, Indian subcontinent में इंडस वैली सिविलाइजेशन चल रही थी, ऐसे ही इराक में मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन चल रही थी और नाइल सिविलाइजेशन या इजिप्ट सिविलाइजेशन चल रही थी नाइल के आसपास। लेकिन सबके डिस्टिंक्ट और सेपरेट फीचर्स, अलग-अलग फीचर्स थे। स्क्रिप्ट में भी, टाउन प्लानिंग के हिसाब से भी और रिलीजन के हिसाब से भी different. Time period Indus valley civilization तो एक्चुअली में हमने पढ़ा था 2500 से 1750 बीसी तक, लेकिन अलग-अलग रेडियो कार्बन डेटिंग से, अलग-अलग डिस्कवरी से इसका अलग-अलग टाइम पीरियड बताया गया। बोला गया टाइम पीरियड अर्ली फेज का रहा 3300 से 2600 बीसी तक, मैच्योर फेज में 26 से 1900 और लेट फेज जब ये खत्म हो रही थी 1900 से। कोई भी चीज़ है, कोई भी कहीं भी टाउन प्लानिंग होती है, कहीं भी लोग रहना स्टार्ट करते तो एक दिन में स्टार्ट नहीं हो जाता, सदियां लग जाती हैं। तो वैसे ही अर्ली फेज आया, मैच्योर फेज आया, लेट फेज आया। लेटेस्ट जो कार्बन डेटिंग, आपको पता है मैंने बढ़ाया हुआ है पिछले लेक्चर्स में भी कि हम एज ऑफ फॉसिल्स, पुरानी चीज़ों के देख के वो एज फॉसिल्स की डिटरमाइन करते हैं। उसके लिए कार्बन का कौन सा आइसोटोप यूज होता है, कार्बन 14 यूज होता है। और, अ, मेंशन करें कमेंट बॉक्स में कि हाफ लाइफ पीरियड और कार्बन 14 का कितना होता है। तो लेटेस्ट कार्बन डेटिंग कहती है कि ये तो 6 मिलियन से स्टार्ट हो रही है, 6 मिलेनियम बीसी से स्टार्ट हो रही है, मतलब 6000 बीसी से स्टार्ट हो रही है। तो ये, ये अलग-अलग एविडेंस आते रहते हैं।
नेक्स्ट आ जाता है इंडस वैली सिविलाइजेशन को हम हड़प्पन सिविलाइजेशन भी बोलते हैं, is also known as Harappan civilization. क्यों? क्योंकि हड़प्पा साइट जो थी इसको पहले एक्सकेवेट किया था सर अलेक्जेंडर कनिंघम ने 1872-1873 में, और फाइनली एग्जीक्वेट किया था दयाराम सैनी ने 1921 में। तो आपको पूछा जाए हड़प्पन सिविलाइजेशन को एक्सकेवेट किसने किया था? दयाराम सैनी ने किया था 1921 में, और ये पहली साइट डिस्कवर थी, इसी पे नाम पड़ गया फिर क्या, इंडस वैली, हड़प्पन सिविलाइजेशन नाम पड़ गया इंडस वैली सिविलाइजेशन का। यहाँ पे उसको इंडस सील मिली जो ऑफ अननोन ओरिजिन, एक सील मिली, ठीक है, एक स्टैम्प टाइप मिली जो कोई अननोन जिसका ओरिजिन पता नहीं चल रहा था। तो Harappa was the first Indus Valley site discovered, that is why Indus Valley Civilization is also known as Harappan civilization. Harappa कहाँ पे है? साहिवाल डिस्ट्रिक्ट पंजाब ऑफ पाकिस्तान। साहिवाल डिस्ट्रिक्ट में है जो पंजाब में है, और पंजाब कौन से पंजाब में? इंडियन पंजाब में नहीं, पाकिस्तान पंजाब में। हड़प्पा जो है सिचुएटेड है कौन सी रिवर के बैंक पे? रावी रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है, रावी रिवर। और जो मोहनजोदारो है वो सिचुएटेड है इंदस रिवर के बैंक पे। करैक्टरिस्टिक्स कुछ आज तो हम इंट्रो ही रखेंगे, करैक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे इसके। तो करैक्टरिस्टिक्स की ये एक अर्बन सेटलमेंट है, फर्स्ट अर्बनाइजेशन ऑफ इंडिया। तो पूछा जाता है कि यहाँ पे सिटीज हुआ करती थी इंडस वैली सिविलाइजेशन में, जहाँ रूरल एरिया हुआ करते थे। तो क्या हुआ करता था? अर्बन सेटलमेंट थी ये, अर्बनाइजेशन थी। टाउन प्लानिंग, सिटी को डिवाइड किया था दो पार्ट्स में, मोस्टली सिटी डिवाइड होती थी दो पार्ट्स में, एक यहाँ पे टॉप पे हो जाते थे और नीचे लोग रहते थे, ठीक है। तो citadel, citadel high podium of mud brick high position पे बनाया जाता था, थोड़े से छोटी सी पहाड़ी देखी जाती थी, हिल देखी जाती थी, उसके ऊपर बना देते थे जहां से सारे का सारा टाउन दिखता था। और एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर होता था ये टाउन का, administrative centre. Important ritualistic buildings है यहाँ पे। ग्रेट बाथ, ग्रेट बाथ आपको कहाँ दिखेगा? इन मोहनजोदारो में दिखता है। ये सारी हम पढ़ेंगे कौन सी साइट कहाँ पे पर मिलती है नेक्स्ट लेक्चर्स में। ग्रेनरी, जहाँ पे ग्रेन्स को स्टोर करके रखा जाता था। लोअर टाउन, लोअर टाउन क्या होता था? सिटाडेल के सराउंडिंग में एक जहाँ पे लोग रहते थे वहां पे उसको बोलते थे lower town, surrounding citadel residential area. तो टाउन प्लानिंग थी। पहला आ जाता है कि Indus valley civilization urban civilization थी या रूरल, तो अर्बन सिविलाइजेशन। नेक्स्ट सेकंड आ जाता है कि इसमें टाउन प्लानिंग थी, सिटी को डिवाइड किया था दो पार्ट्स में, सिटाडेल और lower town. Citadel high platform पे बनाए जाते थे, ब्रिक के एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर होते थे, लोअर टाउन सराउंड करते थे जो सिटाडेल को, रेजिडेंशियल एरिया जहां पे लोग रहते थे।
नेक्स्ट, इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है आपकी, सबसे पहले दो पार्ट्स में होती थी, कौन कौन सी, सिटाडिल और लोअर टाउन। लेकिन धोलावीरा, धोलावीरा में सिटी को डिवाइड किया तीन पार्ट्स में। तीन पार्ट्स कौन कौन से, सिटाडिल, मिडल टाउन और लोअर टाउन। तो क्वेश्चन आ जाता है कि कौन सी सिटी है जिसमें, अ, सिटी को डिवाइड, कौन सी सिटी है जहां पे जिसको डिवाइड किया था तीन पार्ट्स में, तो धोलावीरा। धोलावीरा कहां पे है? अब दूसरा क्वेश्चन आ जाता है धोलावीरा कहां पे है? Rann of Kutch at Khadir Bet Gujarat में। तो धोलावीरा कहां पे है? गुजरात में। तीसरा क्वेश्चन आ जाता है धोलावीरा को डिस्कवर किसने किया था? जीपी जोशी ने 1968 में डिस्कवर किया था। नेक्स्ट आ जाता है कौन सी साइट है जहां पे सिटाडिल की फोर्टिफिकेशन नहीं है, सिटाडिल को सेपरेट नहीं किया है? चहुंदारो। चहुंदारो एक only major Indus Valley Civilization site city that does not have fortified citadel. तो अब क्वेश्चन है कि कौन सी सिटी है जिसमें फोर्टिफाइड सिटाडेल नहीं है? चौहंदारो। किसने डिस्कवर की थी? ये एन जी मजुमदार ने डिस्कवर की थी। और कब डिस्कवर की थी? 1931 में डिस्कवर हुई थी। नेक्स्ट, स्ट्रीट अलाइंड थी इधर, जो, अ, गलियां थी वो प्रॉपरली अलाइंड थी, जहां तो ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में होती थी और नॉर्थ साउथ में ज-, इन्हें ग्रिड, ठीक है, ईस्ट से वेस्ट की तरफ ऐसे गलियां थी और अरेंज थी ये नॉर्थ से साउथ की तरफ। हाउसेस विद डोर्स, हाउसेस थे जहां पे डोर्स भी थी, उस टाइम पीरियड में डोर्स थी और स्ट्रीट्स थी, गलियां थी उस टाइम प्रॉपर। यूनिफॉर्म साइज की ब्रिक्स थी। क्या रेशियो रहती थी? लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट की four is to two is to one, ये ब्रिक थी। वेल इंजीनियर्ड सैनिटेशन सिस्टम था, सैनिटेशन सिस्टम प्रॉपर नालियां बनी हुई थी, बाथ टॉयलेट्स थे inside every house. Drainage system, cesspits जहां पे सारा गंद डाला जाता है, कवर्ड ड्रेन्स थी from every house. City protected by wall, city को प्रोटेक्ट किया था वाल से। तो प्रॉपरली एक, अ, टाउन की जो सिचुएशन होती है ना, टाउन, अम, वैसी सिचुएशन थी, अर्बनाइजेशन थी, हाउसेस विद डोर्स थे, सैनिटेशन सिस्टम बहुत अच्छा था, ड्रेनेज सिस्टम अच्छा था, यूनिफॉर्म साइज की ब्रिक का या साइज याद कर लो four is to two is to one. Next, लोग, लोग ट्रेडर्स थे, बिजनेसमैन थे, cosmopolitan people trading with other civilization, trade करते थे, एग्रीकल्चर हुआ करती थी मेन स्टे। तो मेन बिजनेस क्या था लोगों का? एग्रीकल्चर, उसके साथ साथ ट्रेड था, कॉमर्स था, आर्टिस्ट हुआ करते थे। तो मेन खाना कहां से चलता था इनका? एग्रीकल्चर।
Large, large urban centre, urbanization थी, बड़े-बड़े सिटीज हुआ करती थी और छोटे-छोटे स्मॉलर रूरल पॉपुलेशन हुआ करता। क्लास को क्लासीफाई किया था सोसाइटी में, स्ट्रेटिफाइड इन सोसाइटी, एडमिनिस्ट्रेटर होते थे जहां पे, ट्रेडर्स होते थे, क्राफ्ट्समैन होते थे, पीजेंट्स होते थे। वुमेन की बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन थी, जैसे इसमें गॉड की भी बात करें तो मदर गॉडेस है। नेक्स्ट बात करते हैं एनिमल्स की। एनिमल्स डोमेस्टिकेटेड भी थे और वाइल्ड एनिमल। डोमेस्टिकेटेड ऑक्स हुआ करता था, बुफेलो हुआ करती थी, गोट हुआ करती थी, शिप और पिग, और भी बहुत सारे थे। डंकी था। वाइल्ड एनिमल्स की बात करें तो हीनोस थे, एलिफेंट था, बुफेलो, टाइगर वाइल्ड एनिमल्स में। एलिफेंट्स और हीनोस नाउन थे उस टाइम पीरियड पे। हम्प्ड बुल थे, बुल के पीछे हम्प हुआ करता था। कैमल भी के रिमेन्स भी मिले। हॉर्स रिमेन्स, अब क्वेश्चन आता है कि हॉर्स भी मिला है, हॉर्स रिमेन्स भी मिले हैं। अब क्वेश्चन है कि हॉर्स रिमेन्स कहाँ मिले? सुरकोदा और लोथल में मिले। पशुपतिनाथ सील थी। No evidence of cow, important question is कि कोई एविडेंस काउ का नहीं था इस टाइम पीरियड में। नेक्स्ट रिलीजन क्या था? मातृदेवी और Shakti is the mother goddess, Shakti माता थी मातृदेवी। योनि की वर्शिप की जाती थी, नेचर की वर्शिप की जाती थी, ट्रीज की वर्शिप होती थी लाइक पीपल, आग की वर्शिप होती थी, वर्शिप फायर, हवन कुंड कहा जाता था। पशु मेल्स में देखा जाए तो पशुपतिनाथ महादेव, जिसको हम बोल सकते हैं कि क्या थे वो, शिवजी थे, थोड़े डिफरेंट थे, is known as lord of animals. Animal worship की जाती थी लाइक यूनिकॉर्न की, जो, अम, वन हॉर्न हॉर्स होता है उसकी वर्शिप की जाती थी, ऑक्स की वर्शिप की जाती थी। और कोई भी स्ट्रक्चर नहीं था। Archaeologist have not found any structure resembling a temple, palace और एनी मोन्यूमेंट। टेम्पल वगैरह नहीं होते थे। तो कौन कौन सी गॉडेस में कौन सी थी? मातृदेवी और शक्ति। योनि वर्शिप, नेचर वर्शिप, ट्रीज की वर्शिप होती थी, फायर की वर्शिप होती थी, पशुपति महादेव एनिमल वर्शिप होती थी, यूनिकॉर्न ऑक्स की इनकी वर्शिप हुआ करती थी। तो thank you for watching the study hub. Channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना मत भूलें।